जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे B.S Sharma Bhardwaj channel में आज सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की संकष्टी चतुर्थी को, जिसमें गणेश जी के विकट स्वरूप का पूजन किया जाता है, इस दिन गणेश जी की पूजा करने से सभी प्रकार के संकटों का नाश होता है और गणेश जी कृपा से सभी विघ्न दूर हो जाते हैं। इस दिन जो है गणेश जी के विकट स्वरूप की पूजा करनी चाहिए। इसकी कथा अब हम प्रारंभ करते हैं। बोलो गणपति आनंद भगवान की जय। एक समय पर माता पार्वती और श्री गणेश जी विराजमान थे। माता पार्वती ने गणेश जी से पूछा कि पुत्र, चैत्र मास के कृष्ण पक्ष में तुम्हारे विकट स्वरूप की पूजा कैसे करनी चाहिए? तुम्हारे बारह महीने में बारह संकष्टी चतुर्थी का व्रत किया जाता है, तो चैत्र मास की कथा और उसकी विधि बताइए। तब गणेश जी ने कहा कि सभी के मन की बात जानने वाली आप अंतर्यामी हैं। हे माँ, आप सर्वज्ञाता हैं, परंतु मैं आपके आदेश से इस व्रत की महिमा को बतलाता हूँ। चैत्र कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन विकट नामक गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। दिन भर निर्जल व्रत रख करके रात्रि में षोडशोपचार से पूजन करना चाहिए। ब्राह्मण भोजन के अनंतर स्वयं व्रती को इस दिन पंचगव्य का जो है आहार करना चाहिए। इस दिन पंचामृत बनाकर के गणेश जी को भोग लगाएं, गणेश जी की पूजा करें, गणेश जी के सामने हवन भी कर सकते हैं। इसकी कथा प्रारंभ करते हैं। पूर्व समय में एक मकरध्वज नाम के राजा थे। राजा मकरध्वज बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। उनके शासनकाल में प्रजा सुखपूर्वक जीवन यापन कर रही थी। राजा सदैव अपनी प्रजा का अपनी संतान की भांति पालन पोषण करते थे। उसके राज्य में प्रजा पूरी तरह से सुखी और प्रसन्न थी। राजा भी एक दूसरे का सहयोग करते, प्रजा भी एक दूसरे का सहयोग करके धार्मिक कार्यों में लगी रहती थी। मकरध्वज राजा जो है सदैव धर्म कर्म करते। याज्ञवल्क्य मुनि का उन पर अत्यंत स्नेह था। उनके आशीर्वाद से राजा को एक पुत्र की प्राप्ति हुई। राजा के अधिकतर कार्य जो है उनका विश्वास पात्र मंत्री चलाता था। मंत्री का नाम धर्मपाल था। धर्मपाल के पांच पुत्र थे। सभी पुत्रों का विवाह हो चुका था। सबसे छोटे बेटे की बहू गणेश जी की अनन्य भक्त थी। गणेश जी की पूजा करती, बारह महीनों का व्रत करती थी। परंतु धर्मपाल की पत्नी नास्तिक थी, उसे धार्मिक कार्यों में जरा भी रुचि नहीं थी। उसकी बहू गणेश जी की भक्ति करती तो उसको अच्छी नहीं लगती, वो हमेशा उसे धमकाती रहती थी। सास ने अनेक प्रकार से गणेश जी की पूजा बहू से बंद कराने के उपाय किए, परंतु कोई भी उपाय सफल नहीं हुआ।
बहू को जो है भगवान गणेश जी पर पूरी श्रद्धा विश्वास था। गणेश जी ने सोचा कि मेरी भक्तन को इसकी सास बहुत दुख देती है, इसको सबक सिखाना चाहिए। अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा तो मेरे भक्तों का मुझ पर विश्वास नहीं रहेगा, संसार में मुझको कौन मानेगा। गणेश जी ने अपनी लीला से राजा के पुत्र को गायब कर दिया। सारी नगरी में हाहाकार मच गया। राजा के बेटे का गायब होने का संदेह उस सास पर जाने लगा। सास व्याकुल होने लगी। बहू ने सास से विनती करी कि आप माँ जी इसी समय गणेश जी की पूजा करें, वही संकट नाशक विघ्नहर्ता हैं, अपने भक्तों की सदैव रक्षा करते हैं। सभी ने दूरी बना ली थी, इसलिए सास ने बहू के कहने पर गणेश जी की पूजा करी तो गणेश जी की कृपा से राजा का पुत्र सबको मिल गया, सबके सामने प्रकट कर दिया। ये देखकर के सास भी बहू के साथ गणेश जी की भक्तिन बन गई। इधर राजा ने पूरे नगर में ये घोषणा करवा दी, सभी गणेश जी का व्रत रखें, गणेश जी का पूजन करें। गणेश संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखने से घर में अन्न धन सुख समृद्धि का वास होता है। गणेश जी, जैसे तुमने धर्मपाल की छोटी बहू पर कृपा करी, वैसे ही सब पर कृपा बनाए रखें। बोलो विघ्नहर्ता गणपति जानन भगवान की।